Hello everyone, welcome to our YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज अपन एक Poetry पढ़ने वाले हैं, बहुत ही प्यारी सी Poetry है For Elkana, और जिसके जो राइटर है वो है Nissim Ezekiel. तो ये जो Nissim Ezekiel है, इनका जो जन्म है वो हुआ था 1924 में और इनकी जो डेथ है वो हुई थी 2004 में। तो फ्रेंड्स, ये जो Nissim Ezekiel है ये मुंबई के रहने वाले थे, मीन्स इनका जो जन्म है वो मुंबई में हुआ था और इन्होंने बहुत सारी पोइट्रीज़ लिखी थी और साथ में कुछ इन्होंने प्लेज भी लिखे थे। तो चलते अपनी Poetry की तरफ, देखते हैं first line, the warm April evening tempts us to the breezes. Warm April evening means जो अप्रैल का महीना होता है वो गर्म होता है, मतलब उस अप्रैल के महीने में गर्मी रहती है। तो वो पोइट बता रहे हैं कि अप्रैल का जो evening थी, अप्रैल मंथ की जो evening थी वो क्या थी, गर्म थी। एंड टेम्प्ट्स, टेम्प्ट्स का मीन्स होता है फ्रेंड्स ललचाना। तो वो हमें क्या कर रही थी, ललचा रही थी उस ठंडी हवा का, उस ठंडी हवा के लिए जो कि sauntering across the lawn. Friends, sauntering का मतलब होता है चहलकदमी करना। तो उस ठंडी हवा के लिए जो कि लॉन में चल रही थी। We drag our chairs down the stone steps and plant them there. तो फिर हम अपनी चेयर्स को खींचते हुए क्या कर रहे थे, स्टोन स्टेप्स, उन पत्थर की बनी हुई सीढ़ियों से खींचते हुए नीचे ला रहे थे, मीन्स लॉन में ला रहे थे। और क्या कर रहे थे, plant them there means lawn में उन चेयर्स को जमा रहे थे, रख रहे थे। आगे देखते हैं, unevenly to sit or rather sprawl in silence till the word begins to come. तो जो पोइट है वो बता रहे हैं कि वो क्या कर रहे थे, अपने तरीके से आर्म्स और लेग्स के सहारे मीन्स फैल कर बैठ रहे थे, बिल्कुल कंफर्ट होकर के। तो यहाँ पे बिल्कुल साइलेंस की बात की गई, मीन्स कोई भी जो वर्ड है वहाँ पे कोई भी दोनों में से, हस्बैंड और वाइफ में से कोई भी नहीं बोलता है तब तक के लिए वहाँ पे क्या हो रखी थी, एकदम साइलेंस हो रखी थी, एकदम शांति होके रखी थी। My wife as is her way surveys the scene, comments on a broken window pane. तो पोइट जो है वो फिर आगे बताते हैं कि मेरी जो वाइफ है वो अपने ही वे में, मतलब अपने ही तरीके में उस सीन का सर्वे करती है और फिर क्या करती है, कमेंट करती है। किस पे करती है, तो वो जो टूटी हुई, जो विंडो थी जिसका टूटा हुआ मिरर था, जो कांच था उस विंडो का टूटा हुआ, उस पर वो कमेंट करती है और वो अपने हस्बैंड को बोलती है कि शायद वो उसे चेंज करने के बारे में, मतलब वो अपने हस्बैंड को उसको चेंज करने के बारे में शायद बोलती है। आगे देखते हैं, Suggest a thing or two that every husband in the neighbourhood knows exactly how to do. तो वो जो सजेस्ट करती है एक या दो चीज़, एक दो वो सुझाव देती है, एक दो चीज़ें के, चीज़ों के बारे में वो और बोलती है कि वो प्रत्येक हस्बैंड जो कि पड़ोस का है वो जानता है कि इसे कैसे करना है, exactly knows how to do, मतलब वो पूरी तरीके से जानते हैं कि पड़ोस वाले जो हस्बैंड है वो अच्छी तरीके से जानते हैं कि इस काम को कैसे करना है। Except, except of course the man she loves, सिर्फ वो आदमी नहीं जानता जिससे मैं प्यार करती हूँ, मतलब उस आदमी के सिवाय जिसको वो लव करती है, मीन्स पड़ोस के सारे मेंस जो है वो जानते हैं, बस उसका हस्बैंड, उसका जो लवर है उसको छोड़ करके बाकी सारे जन जानते हैं कि ये काम कैसे किया जाता है। हु हैपन टू मी, जो कि पोइट खुद है। Unwilling to dispute the obvious fact, तो पोइट कहते हैं कि मेरा इस बात पे झगड़ा करने का बिल्कुल भी मन नहीं है, मैं बिल्कुल भी झगड़ा नहीं करना चाहता इस ऑब्वियस फैक्ट पर, इस सच पर। अब वो सच क्या है देखते हैं आगे। That she is always right, कि वो हमेशा सही होती है। मीन्स पोइट कहते हैं कि पत्नियां तो हमेशा, वाइफ तो हमेशा सही ही कहती है, चाहे वो गलत ही क्यों ना हो, वो हमेशा सही होती है। तो पोइट कह रहे हैं कि वो इस बात पर झगड़ा नहीं कर सकते कि वो सही है, मतलब वो हमेशा सच ही बोलती हैं। आगे देखते हैं। I turn towards the more attractive view that opens up behind my eyes and shuts her out. और मैंने क्या किया, उसकी तरफ से अपना मुंह जो है वो हटा लिया, टर्न कर लिया, और जो शानदार अट्रैक्टिव व्यू थे उन्हें मैं क्या करने लगा, देखने लगा, जो मेरी आंखों के सामने खुल रहे थे। एंड शट्स हर आउट, और उसकी तरफ मैंने देखना बंद कर दिया। Her voice travels up and down the lawn, यानी उसकी जो वॉइस है अप एंड डाउन होती हुई क्या कर रही थी, पूरे लॉन में जा रही थी, मीन्स कभी धीरे तो कभी तेज होती हुई। Our son who is seven, और जो हमारा बेटा था वो क्या था, सेवन ईयर्स का है। Hear it and it reminds him of something, और फिर उसे मतलब वो आवाज़ सुन लेता है, आवाज़ को सुन के और कुछ रिएक्ट करता है तो उसे कुछ याद आ जाता है, मीन्स कोई चीज़ उसे याद आ जाती है। ही स्टैंड्स बिफोर अस, तो फिर वो आता है और हमारे सामने आकर खड़ा हो जाता है। His small legs well apart, उसके जो छोटे छोटे पैर हैं उनको खोलकर फैलाकर आई मीन खड़ा हो जाता है। Crescent moon like chin unlifted, तो फ्रेंड क्रिसेंट मून का मीन्स होता है मतलब हाफ मून, आधा चांद, जैसे वो अपनी चिन को उठा करके आधे चांद की तरह वो अपनी चिन को उठा करके सीधा खड़ा हो जाता है। आगे देखते हैं, eyes hard and cold to speak his truth, और उसकी जो आईज़ है वो बहुत ही क्या है, हार्ड दिखाई दे रही थी और उसकी आंखों में क्या था, एक ठंडापन था, एक ठंड थी। इन मास्टरली डिटर्मिनेशंस, और क्या कर रही थी, अगर मतलब सच बोला जाए, ट्रूथली बोला जाए तो क्या है, वो बिल्कुल मास्टरली ऑर्डर देते हुए बोलता है, मतलब वो पूरी तरीके से क्या करता है, ऑर्डर देते हुए कहता है, क्या कहता है तो देखते हैं, mummy I want my dinner now, कि मम्मी मुझे अपना डिनर चाहिए, वो भी अभी के अभी। Wife and husband in unusual rapport state one unspoken thought. और जो वाइफ और हस्बैंड है वो क्या करते हैं, दोनों एक दूसरे की तरफ फ्रेंडली तरीके से देखते हैं और फिर दोनों क्या करते हैं, एक ही चीज़ सोचने लग जाते हैं, मीन्स उनके माइंड में एक ही थॉट आता है। अब क्या थॉट आता है, चिल्ड्रन मस्ट बी डिसिप्लिन्ड, कि हमें बच्चों को डिसिप्लिन में रखना चाहिए, थोड़ा सा उन्हें डिसिप्लिन देना चाहिए। She looks at me, I look away, और वो मेरी तरफ देखती है, मतलब पोइट के कहने का मीन्स है कि जो वाइफ है वो उसकी ओर देखती है जैसे कि उसने ही मिस्टेक की हो, और वो उसी टाइम क्या करता है, मतलब जो पोइट है वो उसी टाइम क्या करता है, अपनी नज़रें घुमा लेते हैं, मीन्स दूसरी ओर देखने लग जाते हैं। आगे देखते हैं friends, the son is waiting, in another second he will repeat himself, means उसका जो बेटा है वो इंतज़ार कर रहा है और, अ, पोइट को, उसके फादर को पता है कि अगर उसे जवाब नहीं दिया गया तो वो दूसरे ही सेकंड में अपनी बात दोबारा से बोल देगा। वाइफ वेग्स अ फिंगर, तो फिर जो वाइफ है उसकी वो अपनी फिंगर को वेग करते मीन्स हिलाती है, लहराती हुई बोलती है। Firmly delivers verdict wait, in five minutes I will serve you dinner. और अब वो क्या करती है, स्ट्रांगली, वर्डिक्ट का मीन्स होता है फैसला देना, तो वो अपना फैसला सुनाती है स्ट्रांगली और कहती है कि वेट करो फाइव मिनट, मैं फाइव मतलब पाँच मिनट तुम इंतज़ार करो, मैं तुम्हें डिनर पाँच मिनट में दे दूँगी। आगे देखते हैं, no says the little one, not in five minutes, now I am hungry. अब वो बच्चा बोलता है, जो लिटिल चाइल्ड है वो कहता है कि नहीं, नॉट इन फाइव मिनट्स, कि पाँच मिनट में नहीं, नाउ अब भी चाहिए, मीन्स वो कहता है कि मुझे तो अब भी चाहिए, मैं तो अभी भूखा हूँ। It occurs to me the boy is like his father, और ये जो लड़का है वे बिल्कुल मेरी तरह यानी कि अपने फादर की तरह है। I love him as I love myself, मैं भी उस बच्चे को उतना ही लव करता हूँ जितना अपने आप को, मीन्स जो फादर है वो कह रहा है कि मैं इस बच्चे को इतना ही प्यार करता हूँ जितना अपने आप से प्यार करता हूँ।
आगे देखते हैं। Wait darling wait, mummy says wait for five minutes. अब जो मम्मी है वो कहती है कि बेटे को, अपने बेटे को कहती है कि इंतज़ार करो बेटा, थोड़ा इंतज़ार करो, बस फाइव मिनट का वेट करो, तुम्हें बस फाइव मिनट वेट करना है। But I am hungry now, लेकिन बेटा कहता है कि नहीं मुझे तो अभी चाहिए, अब मैं क्या हूँ, अभी हंग्री हूँ, जस्ट अभी चाहिए मुझे तो। Declaims the little bastard, in five minutes I won't be hungry any more. तो फ्रेंड्स जो डिक्लेम्स का मीन्स होता है वो उसका मीन्स होता है घोषणा करना। तो जो लिटिल चाइल्ड है, जो छोटा बच्चा है, वो कहता है, वो बहुत ही क्या होता है एक तरीके से जिद्दी और शैतान होता है। तो वो कहता है कि मुझे तो अभी चाहिए, बस पाँच मिनट के अंदर अंदर, पाँच मिनट उससे मतलब वेट भी नहीं हो रहा है, तो वो पाँच मिनट के लिए कहता है कि पाँच मिनट में तो मुझे भूख ही नहीं होगी, पाँच मिनट के अंदर तो मेरी भूख ही चली जाएगी, मुझे तो अभी के अभी चाहिए। This argument appeals to me, such a logician deserves his dinner straight away. तो अब ये जो आर्ग्यूमेंट्स है जो बच्चा कर रहा था उससे क्या है, मुझे बहुत ही खुशी होती है। मतलब, मतलब जो फादर है वो कहते हैं कि उससे मुझे बहुत ही खुशी होती है, मुझे, मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। कितना लॉजिकल आर्ग्यूमेंट था कि मतलब मुझे तो अब भी चाहिए, मतलब इसे तो तुरंत डिनर मिलना ही चाहिए। वो अपने बच्चे के लिए बोलता है कि इसे तो तुरंत डिनर मिलना ही चाहिए। आगे देखते हैं। My wife's delightful laughter holds the three of us together, we rise and go into the house. और मेरी जो वाइफ है, मेरी जो पत्नी है, वो हंस देती है इस आर्ग्यूमेंट पे और क्या करती है, उस खुशी में हम तीनों के तीनों बन के एक साथ चले जाते हैं। कहाँ चले जाते हैं, तो हम तीनों उठते हैं और अपने घर में चले जाते हैं। किस चीज़ के लिए, तो डिनर के लिए। तो फ्रेंड्स ये थी अपनी आज की छोटी सी Poetry. आई होप आपको पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करना और शेयर करना। हाँ, और जाने से पहले प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करना और पास वाले बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि आपको डेली अपडेट मिल सके। Thank you very much, bye bye, have a good day.